Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। एक डाकू था जो हथियार के साथ चलता था। उसका नाम था डेनिस ली कर्टिस, जो उन्नीस में साउथ डकोटा में पकड़ा गया था। जब डाकू शब्द आता है तो हमें लगता है कि सिर्फ हमारे यहाँ होते हैं, ऐसे नहीं है। और डाकू दुनिया में हर जगह होते हैं। और आपको ताजुब होगा कि डाकुओं के भी कुछ रूल्स और नियम होती है, वो अपना कानून खुद बनाते हैं। तो ये डाकू जब पकड़ा गया साउथ डकोटा में, अमेरिका में, तो पता चला कि इसके चोरी और डकैती करने के मामले में इसके कुछ आठ नियम थे। और ये नियम कैसे पता चले? क्योंकि जब ये पकड़ा गया तो इसका <clears throat> सामान जब जांचा गया तो उसके <clears throat> बटुए से एक कागज मिला जिसपे उसने ये आठ नियम लिखे हुए थे। और ये नियम इस प्रकार से थे कि मैं खामोखां किसी की हत्या नहीं करूँगा, मैं सिर्फ रोकड़ा चुराऊँगा और जो वहाँ पर राशन की स्टैंप मिलती है, टिकटें मिलती है, बस वो चुराऊँगा, किसी का चेक वगैरह नहीं चुराऊँगा। मैं सिर्फ रात के समय चोरी डकैती किया करूँगा। मैं मास्क नहीं पहनूँगा, मुखौटा नहीं पहनूँगा। मैं छोटी दुकानें और किराने की दुकानें नहीं चुराऊँगा। अगर पुलिस मेरा पीछा पैदल करती है तो तो मैं निकल जाऊँगा। अगर गाड़ी से मेरा पीछा होता है और मैं भी गाड़ी में हूँ तो मैं निर्दोष नागरिकों की जान खतरे में नहीं डालूँगा। मैं एक वर्ष में केवल सात महीने डकैती करूँगा और मैं धनियों से चुराऊँगा, इसमें मुझे आनंद मिलता है, और गरीबों को दूँगा। तो ये उसके नियम थे, ये उसकी चोरी के धंधे में उसकी धार्मिकता थी। लेकिन हम देखते हैं कि खोट तो इस बात में भी थी।
जब वो कचहरी में खड़ा होगा, हुआ होगा, तो जज ने उसके इस आठ नियमों को देखकर उसका न्याय नहीं किया होगा। लेकिन जो देश का कानून है, उसके स्तर को देखते हुए, उसके अकॉर्डिंग उस डाकू का न्याय किया गया। वैसे ही एक दिन आएगा जब मनुष्य, हर मनुष्य परमेश्वर के सामने खड़ा होगा। हो सकता है आपने अपने जीवन में कुछ अपनी धार्मिकताएँ या धार्मिक नियम बना रखे हो, अपनी नैतिकता बना रखी हो, अपने समझ की पवित्रता बना रखी हो, लेकिन परमेश्वर उसके आधार पर आपका न्याय नहीं करेगा। परमेश्वर का का अपना न्याय है, अपनी व्यवस्था है, अपने नियम है, जिसके आधार पर वो आपका न्याय करेगा। लिखा है, क्योंकि उसने एक दिन ठहराया है जिससे वह उस मनुष्य के द्वारा, यानी Prabhu Yeshu के द्वारा, धार्मिकता से जगत का न्याय करेगा, जिसे उसने ठहराया है, और उसे मरे हुओं में से जिलाकर Prabhu Yishu तीसरे दिन जी उठा। ये बात सब पर प्रमाणित कर दी है। तो जिस धार्मिकता के आधार पर मनुष्य जाति की धार्मिकता का न्याय किया जाएगा, वो धार्मिकता और पवित्रता Prabhu Yeshu की होगी, जिसने कभी पाप नहीं किया, जो पाप जानता नहीं था, जिसके अंदर पाप नहीं था। मनुष्य जाति को परमेश्वर ने दस आज्ञाएँ दी, मात्र दस। और ये एक बहुत बड़ा आधार है जिसके सामने संसार का न्याय होगा। और मैं वो दस आज्ञाएँ आपको पढ़ के सुनाता हूँ, निर्गमन बीस अध्याय में है। तब परमेश्वर ने ये सब वचन कहे कि मैं तेरा परमेश्वर यहोवा हूँ, जो तुझे दासत्व के घर अर्थात मिस्र देश से निकाल लाया है। तू मुझे छोड़ दूसरों को ईश्वर करके ना मानना। तू अपने लिए कोई प्रतिमा खोद कर ना बनाना, ना किसी की छवि बनाना जो आकाश में या पृथ्वी पर या पृथ्वी के जल में है। तू उनको दंडवत ना करना और ना उनकी उपासना करना, क्योंकि मैं तेरा परमेश्वर यहोवा जलन रखने वाला ईश्वर हूँ। और जो मुझसे बैर रखते हैं उनके बेटों, पोतों और परपोतों को भी पितरों का दंड दिया करता हूँ।
और जो मुझसे प्रेम रखते और मेरी आज्ञाओं को मानते हैं, उन हजारों पर करुणा किया करता हूं। तू अपने परमेश्वर का नाम व्यर्थ ना लेना, क्योंकि जो यहोवा का नाम, यहोवा परमेश्वर का नाम व्यर्थ ले, वो उसको निर्दोष ना ठहराएगा। तू विश्राम दिन को पवित्र मानने के लिए स्मरण रखना। छह दिन तक तू परिश्रम करके अपना सब काम काज करना, परंतु सातवां दिन तेरे परमेश्वर यहोवा के लिए विश्राम दिन है। उसमें ना तो तू किसी भांति का काम काज करना, और ना तेरा बेटा, ना तेरी बेटी, ना तेरा दास, ना तेरी दासी, ना तेरे पशु, ना कोई परदेसी जो तेरे फाटकों के भीतर हो, क्योंकि छह दिन में यहोवा परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी और समुद्र और जो कुछ उनमें है सबको बनाया और सातवें दिन विश्राम किया। इस कारण यहोवा ने विश्राम दिन को आशीष दी और उसको पवित्र ठहराया। तो अपने माता और अपने पिता का आदर करना, जिससे जो देश तेरा परमेश्वर यहोवा तुझे देता है उसमें तू बहुत दिन तक रहने पाएगा। तू हत्या ना करना, तू व्यभिचार ना करना, तू चोरी ना करना, तू किसी के विरुद्ध झूठी साक्षी ना देना, यानी तू झूठ ना बोलना, तू किसी के घर का लालच ना करना, ना तो किसी की स्त्री का लालच करना, और ना किसी के दास दासी या बैल गधे का, ना किसी की किसी वस्तु का लालच करना। तो आप सही से गिनेंगे तो ये टोटली दस आज्ञाएं हैं, और ये वो व्यवस्था है जिसके सामने संसार दोषी ठहरता है। अगर एक ये आज्ञा कोई तोड़ता है तो दसों की दस तोड़ता है। इसलिए Bible कहती है सबने पाप किया और परमेश्वर की महिमा से रहित है। इसलिए कोई भी नहीं बच पाएगा, चाहे किसी ने कैसी भी अपनी घड़ी हुई धार्मिकता बना रखी हो, चाहे कोई कितना धर्म कर्म का काम क्यों ना करता हो, लेकिन इस व्यवस्था के सामने और Prabhu Yeshu के जीवन के सामने हर एक मुंह बंद किया जाएगा। तो क्या परमेश्वर एक कड़े न्यायी की तरह हमारे लिए इंतजार कर रहा है? ऐसा नहीं है। परमेश्वर खुद मनुष्य का रूप धारण करके आया। Prabhu Yeshu खुद इस जगत में आया कि मैं और आप उस न्याय से और उस दंड से बच जाएं। Yeshu नाम का अर्थ यही है, उद्धार देने वाला, पापों की क्षमा देने वाला, मुक्ति देने वाला। वो अनंत जीवन लेकर ही इस जगत में आया और वो सजा जो मुझे और आपको मिलनी थी, उसने कलवरी के क्रूस पर अपने शरीर पर उठा ली। वो कांटों का ताज अपने सिर पर उसने आने दिया जो उन्होंने मारकर भोंक कर उसके सिर में घुसा दिया। इस बात को प्रकट करने के लिए कि मेरा श्राप भी उसने अपने ऊपर उठा लिया। जब आप विश्वास करेंगे तो आप अपने पाप से, पापों की सजा से और श्राप से मुक्त होंगे। इसी जीवन में, उसी क्षण। जो सजा थी परमेश्वर की उन दस आज्ञाओं को तोड़ने की, वो सजा प्रभु Yishu ने आपके और मेरे लिए सह ली। अपना पवित्र लहू बहा दिया ताकि हमारे पापों के लिए प्रायश्चित हो। तीसरे दिन मृतकों में से जी उठा। हम जानते हैं इस कारण वो परमेश्वर है। इसलिए आज उस पर विश्वास कीजिए। अपनी खुद की बनाई हुई या गढ़ी हुई धार्मिकता या धर्म का भेष या भक्ति का भेष लेकर मत इंतजार कीजिए। वो सब धोखा है और आप परमेश्वर की उस ज्वालामयी आँखों के सामने खड़े नहीं रह पाएँगे। उसके सामने सब कुछ बेपर्दा है। इसलिए चाहे डेनिस ली कर्टिस उस डाकू ने बड़ा अनुशासित जीवन बिताया, लेकिन जज के सामने, व्यवस्था के सामने वो सब बेकार था। वैसे ही परमेश्वर की व्यवस्था और उसके न्याय के सामने दुनिया की सारी धार्मिकता मैले चिथड़ों के समान है। लेकिन परमेश्वर अपना हाथ आगे बढ़ाता है, पापी को अपने पास बुलाता है, कहता है आओ हम आपस में वाद विवाद करें, तेरे पाप किस रंग के क्यों ना हो, लाल रंग के अगरवानी रंग के, तेरे पाप पूरी तौर से मैं धो दूँगा, श्वेत हिम के समान श्वेत बना दूँगा। Yeshu का लहू हमें सब पापों से शुद्ध करता है। इसलिए आज ही Prabhu Yeshu से प्रार्थना कीजिए। पाप को जीवन में रखना ये बहुत भयानक बात है। Prabhu Yeshu आपको आशीष दे।